हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। एक बहुत बड़ा पॉजिटिव और बहुत ही अच्छी अनाउंसमेंट लेकर के मैं आया हूं इस वीडियो में आप सबके लिए। Excel Educational Institute जो कि सेंट्रल इंडिया का best institute है, उन्होंने हम सब ने मिलकर के अभी क्लास नाइन्थ और टेंथ के लिए भी अपनी कोचिंग फैसिलिटीज़ और गाइडेंस देना स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि बहुत समय से ऐसी डिमांड थी कि नाइन टेंथ के लिए ज़रूर हमको कोचिंग पर फोकस करना चाहिए और वो सारी डिमांड को ध्यान में रखते हमने ये स्टेप लिया है। आप सब जानते हैं Excel Educational Institute जो कि बहुत ही नॉन कोचिंग प्रोफेशन की फील्ड में नाम है और जहां से अभी तक ग्यारह हज़ार से भी ज़्यादा स्टूडेंट लोगों ने बड़े-बड़े एग्जाम में, CA, CS जैसे एग्जाम में बहुत बड़ा achievement हासिल किया है और बानवे स्टूडेंट्स ने All India Rank में पोजीशन बना करके पूरे छत्तीसगढ़ वालों को प्राउड फील करने का मौका दिया है। तो वो कोचिंग इंस्टीट्यूट जो अपने क्वालिटी एजुकेशन के लिए, जो फैकल्टी के कमिटमेंट के लिए, अपने पैशन के लिए जानी जाती है और रिजल्ट ओरिएंटेड टीचिंग अप्रोच के लिए जानी जाती है, उस इंस्टीट्यूट ने नाइन्थ और टेंथ के सारे स्टूडेंट्स के लिए, सीजी बोर्ड के लिए, सीबीएसई बोर्ड के लिए, सारे बोर्ड के लिए कोचिंग फैसिलिटी देना स्टार्ट कर दिया है। हम कुछ बातचीत करते हैं, जानते हैं कि क्या खास है इस अनाउंसमेंट के अंदर। मेरे साथ हैं, हमारे साथ में हैं इंजीनियर सौरभ अग्रवाल जी और इंजीनियर वतन शर्मा जी। और मैं सबसे पहले ये सवाल पूछता हूं इंजीनियर सौरभ अग्रवाल जी से, जो कि मैथ्स के बहुत ही रिनाउंड फैकल्टी हैं और जिनको मोर देन ट्वेंटी ईयर का टीचिंग एक्सपीरियंस है। सौरभ अग्रवाल सर, Excel में जो हमने अनाउंसमेंट किया क्लास नाइन टेंथ का, उसके पीछे क्या विजन है, क्या उसका ऑब्जेक्ट है और क्या एम है?
हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि सर ने बताया कि लगभग ग्यारह साल लगभग से Excel Educational Institute CA के कोर्सेज में अपनी सर्विस दे रहा है। बेस्ट रिजल्ट्स के साथ साथ हम लोग स्टूडेंट्स को टाइम टू टाइम कैरियर के बारे में काउंसलिंग करते हैं, गाइडेंस देते हैं। एक चीज़ जो मैंने फील किया एज अ मैथ्स टीचर कि यहाँ जब स्टूडेंट्स commerce का कोर्स करने आते हैं, CA का कोर्स, CMA या CS का कोर्स करने आते हैं, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स मैथ्स में प्रॉब्लम फेस करते हैं, इसलिए कि उनका मैथ्स कमज़ोर है। और मैथ्स कमज़ोर होने का रीज़न क्या होगा? वो माइंडसेट एक शुरू से नाइन टेन से बना रहता है उनका कि हमसे मैथ्स नहीं बनता है, मैथ्स टफ है। ये उनका एक माइंडसेट नाइन टेंथ में डेवलप हो जाता है। किसी कारण से उनसे मैथ्स जब नाइन टेन में नहीं बनता है तो कारण बहुत सारे हो सकते हैं। और शायद नाइन टेन में ठीक से मैथ्स में अच्छे मार्क्स नहीं आने के कारण बहुत सारे स्टूडेंट इलेवेंथ में मैथ्स सब्जेक्ट अडॉप्ट नहीं करते, वो commerce अडॉप्ट करते हैं। ये गलत है भाई। आप commerce सब्जेक्ट इसलिए ले रहे हैं कि मुझे CA बनना है, मुझे लाइन क्लियर है दिमाग में कि मुझे CA करना है, मुझे CMA करना है, मुझे CS करना है, तो ये पॉजिटिव कहना चाहिए स्टेप है आपका। लेकिन अगर आप commerce केवल इसलिए ले रहे हैं कि मुझे मैथ्स नहीं बनता, मैं मैथ्स नहीं ले सकता इलेवन ट्वेल्थ में, तो आप कायदे से देखा जाए तो एक सही रास्ता नहीं चुन रहे हैं, आप तो किसी दूसरे रास्ते से भाग के इस रास्ते में आए हैं।
यहाँ पर कॉमर्स में जब स्टूडेंट आते हैं वो अक्सर ये, अ, मुझसे बात करते हैं कि सर हम लोग का मैथ्स कमज़ोर रहा है, हमने इलेवन ट्वेल्व मैथ्स पढ़ा नहीं है, हम तो कॉमर्स सब्जेक्ट वाले थे, नाइन टेन में हम लोग को मैथ्स से डर लगता था। तो कुल मिलाकर के वो मैथ्स की प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी रहती है वो लोग की कि यहाँ सीए में कोर्स करने जब आते हैं तो उनको, अ, कहना चाहिए एक सीए एग्जाम क्लियर करने के लिए स्पेशली मैथ्स सब्जेक्ट में मुझे बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ता है, और हम लगाते भी हैं एफर्ट और बच्चे सक्सेस भी होते हैं, लेकिन आखिर इतनी परेशानी हम क्यों झेलें? बात यह है कि इतनी परेशानियां हम इतनी प्रॉब्लम को बढ़ने क्यों दें आखिर? तो बहुत सारे पेरेंट्स मेरे पास आते हैं, जब हम पीटीएम करते हैं तो वो कहते हैं सर एक्चुअली हम लोग तो इलेवन के बाद ट्वेल्थ के बाद भी हम लोग को क्लियर नहीं था कि हम कौन सा कोर्स करने जाएं। तो उनको एक तो ट्वेल्थ एग्जाम स्टूडेंट दे चुका है, आपका बच्चा ट्वेल्थ पढ़ चुका है, उसके बाद भी उनको दिमाग में ये क्लियर नहीं है कि हम लोग कौन सा कोर्स करने जाएं, किस कोर्स में क्या रास्ते हैं हमारे पास, कौन सा कोर्स करने के बाद हमारे पास क्या जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है। तो एक तो ये उन लोगों में लैक ऑफ नॉलेज रहता है। दूसरा ये रहता है, अगर हम बहुत बेसिक पे जाएं तो नाइन टेंथ में जब स्टूडेंट कोई पढ़ता है तो नाइन टेंथ में जब टेंथ पास हो जाएंगे, जब टेंथ का रिजल्ट आएगा, तब लोग सोचना चालू करते हैं कि हम मैथ्स लें कि बायोलॉजी लें कि कॉमर्स लें। ये गलत है, हम बहुत पीछे हैं कायदे से देखा जाए तो। नाइन टेंथ पढ़ते पढ़ते ही, नाइन टेंथ पढ़ते पढ़ते ही स्टूडेंट को खुद को और उनके पेरेंट्स को ये चीज़ समझ में आ जानी चाहिए कि भाई प्रॉपर मुझे कौन सा सब्जेक्ट में ज़्यादा इंटरेस्ट है या कौन सा सब्जेक्ट मुझे टेंथ के बाद लेना है। तो वो टेंथ एग्जाम का रिजल्ट आने से पहले ही जब लगभग आधा टेंथ पढ़ चुके रहते हैं, आधा सेशन निकल चुका रहता है, तब उनके दिमाग में चीज़ आना चाहिए। हम लोग यहाँ नाइन टेन चालू करने का मकसद ही यही है कि अब हम लोग ये सारी प्रॉब्लम जो मैंने आपको बताया है, जो आगे चल के बढ़ते जाती है, इस सबको नाइन टेन में स्टॉप कर देना चाहते हैं, नाइन टेन में ख़त्म कर देना चाहते हैं। कोई स्टूडेंट नाइन टेन में जब हमारे यहाँ एडमिशन लेता है या लेगा या नाइन टेंथ हमारे पास कोर्स करने आएगा, उसको सबसे पहला काम हमारा रहेगा उसका बेस, उसका आधार इतना मजबूत कर दें, इतना मजबूत कर दें कि टेंथ के बाद वो किसी भी फील्ड को सेलेक्ट करने में हेजिटेट ना करे। भाई मुझे मैथ्स लेना है, माइंडसेट क्लियर है, मुझे ये मैथ्स लेना है, ये ये करना है, ये एग्जाम देना है, मुझे ये बनना है, मुझे बायोलॉजी लेना है, ये ये, अ, कोर्स करना है, ये ये पढ़ाई करना है, मेरे को ये ये एग्जाम देना है, ये मेरा माइंडसेट क्लियर है, मुझे ये बनना है। मुझे कॉमर्स लेना है तो मुझे ये ये कोर्स करना है, ये ये मेरे पास ऑप्शन है कि सीए कर सकता हूँ, सीएस कर सकता हूँ, सीएमए कर सकता हूँ, और मुझे ये कोर्स करना है, नो हेजिटेशन, कोई फियर नहीं। मेरा बेस तो इतना मजबूत है कि मैं चाहे ये कोर्स सेलेक्ट करूं, चाहे ये कोर्स सेलेक्ट करूं, मेरे, मैं अपने पसंद का कोर्स सेलेक्ट करूंगा, ना कि किसी कोर्स से डर के भाग के कोई कोर्स दूसरा कोर्स सेलेक्ट करूंगा। इतना मजबूत आधार देने के बाद फिर चांस ही नहीं है यहाँ पर कि किसी स्टूडेंट को किसी फील्ड में अगर वो मन लगा के अच्छे से मेहनत करे तो असफल हो जाए। तो सबसे एक बेसिक मोटो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, सारे पेरेंट्स की, बहुत पेरेंट्स की डिमांड आती रही है हम लोग के पास पिछले चार पाँच सालों से कि सर हम लोग जब आपके पास आते हैं तो हमारा लगभग आ-, हमको ऐसा महसूस होता है कि हम लोग ने अपना नाइन टेन का आधार जो है वो ख़राब करके रखा हुआ है, शायद इसलिए हम लोग आगे फ्यूचर में परेशानी महसूस कर रहे हैं। बहुत पेरेंट्स की डिमांड रही है, और हमको ऐसा लगता है कि शायद ये चीज़ अब हमको देना ही चाहिए स्टूडेंट्स को। नाइन टेन का कोर्स हम लोग इसीलिए लॉन्च कर रहे हैं कि अब हम लोगों को स्टूडेंट को नाइन टेन से इतना मजबूत कर देना है, इतना मजबूत कर देना है, अपनी पसंद से, अपने इंटरेस्ट से फिर वो आगे कोई भी सब्जेक्ट सेलेक्ट करे, कोई भी फील्ड में जाए, उस सफलता उसके कदम चूमेगी। बस ये हमारा एक होल सोल मोटो है। Thanks.
ग्रेट सौरभ सर, बहुत ही शानदार तरीके से आपने एक्सप्लेन किया क्या विजन है, क्या मोटो है Excel का इसके पीछे। और Excel लगातार अपना जो क्वालिटी एजुकेशन है, कमिटमेंट जो है कि सारे स्टूडेंट्स का कैरियर बिल्ड कर पाना और उनके लिए कुछ अच्छा कर पाने की कोशिशें करना, उसको स्प्रेड करना चाहता है अपने इस कमिटमेंट को, अपने इस क्वालिटी एजुकेशन को। और ये रीज़न है कि क्यों हम नाइन टेंथ पर और ज़्यादा, अ, फोकस बच्चों से नाइन टेंथ से ही स्टार्ट करके उनके फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, ताकि वो बाद में भले आईआईटी ले, अ, भले मैथ्स को चुने, बायो को चुने, किसी भी स्ट्रीम को चुने, कॉमर्स को चुने, लेकिन वो इंडिपेंडेंटली डिसीजन ले सके और उनका बेसिक कंसेप्ट है बहुत अच्छा हो सके। सौरभ सर ने बखूबी इस बात को एक्सप्लेन किया। इंजीनियर वतन शर्मा सर है हमारे साथ में, बहुत ही डायनामिक पर्सनालिटी है, अच्छा टीचिंग का एक्सपीरियंस है। उनसे जानते हैं कि हमने क्या टीचिंग स्ट्रैटेजी, क्या, अ, स्पेशल विजन और स्पेशल फीचर सोच करके रखा है जो हम नाइन टेन के स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करना चाह रहे हैं।
Hello everyone. So the main question is what's new? What are the new features जो हम प्रोवाइड करने वाले हैं? तो ऑब्वियसली जैसा कि आप जानते हैं कि CA, CS, 11 12th में वर्ल्ड, अ, मतलब नेशनल लेवल के best faculties हमारे यहाँ पढ़ाते हैं। उसी तरह से एक्सपीरियंस और qualified faculty we are going to provide for even 9 and 10। साथ ही साथ notes, notes are very important. सिर्फ आप बुक तक, एक बुक तक आप सीमित रह जाएंगे तो वो बात नहीं बनती। आपको पूरा नॉलेज होना चाहिए हर प्रकार की बुक से। तो टीचर्स यहाँ पे खुद, खुद बैठकर नोट्स बनाते हैं और इजी लैंग्वेज में, ताकि वो हर प्रकार के बच्चे को समझ में आए। तो teachers individually subject wise, even chapter wise notes बनाते हैं और वो notes time to time distribute होता है बच्चों को। साथ ही साथ टेस्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आपके चैप्टर्स ओवर हो गए हैं तो वो टेस्ट का जब तक आपके ऊपर प्रेशर नहीं रहेगा तो आप घर पे जाके उस चे-, उस चैप्टर्स को रिवाइज नहीं करेंगे। तो we also take weekly test, every subject का वीकली टेस्ट होगा। जैसे ही एक चैप्टर कंप्लीट होता है उससे related test for every subject, because test is very important, क्योंकि वही आपका बेस जो है वही आपका स्ट्रॉन्ग करता है। और सबसे इंपॉर्टेंट, व्हाट्स न्यू में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डाउट क्लासेस, बिकॉज जब आप क्लास में बैठ जाते हैं, कुछ बच्चे होते हैं जो थोड़े इंट्रोवर्ट होते हैं, क्लास में पूछने में घबराते हैं डाउट, बहुत सारे बच्चे बैठे रहते हैं, तो उनके लिए हम 24/7 डाउट क्लासेस वाया व्हाट्सएप और वाया ईमेल प्रोवाइड कर रहे हैं। अगर इवन आपको व्हाट्सएप और ईमेल में भी डाउट क्लियर नहीं हो पा रहा है तो एवरी संडे Every Sunday particular individual teacher के द्वारा फेस टू फेस आप पर्सनली डाउट क्लास क्लियर कर सकते हैं। इन केस आपको ऑनलाइन या 24/7 डाउट क्लासेस में चीज़ें क्लियर नहीं हो पा रही हैं। ये हमारे कुछ फीचर्स है और कुछ फीचर्स सर बताएंगे।
Excellent sir, wonderful sir. Vatan sir ने एक्सप्लेन किया कि कैसे हम लोगों ने टीचिंग स्ट्रैटेजी बनाई है, कैसे हम बहुत बेस्ट करने वाले हैं। Uh, सौरभ अग्रवाल सर से जानते हैं apart from whatever said by the Vatan Sharma sir कि क्या हमने स्पेशल सोच के रखा है सर?
सर, अ, कोई भी कोर्स अपन करते हैं, कोई भी कोर्स हो, नाइन टेंथ वाली बात नहीं है, एनी कोर्सेस, एनी किसी भी लेवल का कोर्स हो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि उस इंस्टीट्यूट में, अ, जो कोर्स है वो कंप्लीशन जो है, कोर्स का जो कंप्लीट करने का जो ड्यूरेशन है वो फिक्स होना चाहिए। और ऑलमोस्ट लगभग जो एक टाइम ड्यूरेशन डिसाइड किया गया है कि इतने मंथ का कोर्स है, इतने दिन में होना चाहिए, वो प्रॉपर उस लगभग उस टाइम ड्यूरेशन में होना ही चाहिए। क्योंकि उसके बाद ये पूरी प्लान चलती है कि भाई अपन इस दिन को कोर्स चालू कर रहे हैं, इतने तारीख तक कोर्स खत्म करेंगे, इतने दिन, इस तारीख को लगभग टेंटेटिव एग्जाम डेट आएगा, लगभग इस तारीख को एग्जाम है, तो हमारे पास ये प्री प्लान होना चाहिए कि इतने दिन का हमारे पास एक टाइम मिलेगा जो हम बच्चों को एज अ पीएल दे सकते हैं, प्रिपरेशन लीव। और उस प्रिपरेशन लीव में भी हम बच्चों को ऐसा नहीं है कि हमने कोर्स कंप्लीट कर दिया उसके बाद आप घर जाइए आराम से बैठिए घर में, क्योंकि बच्चों को क्या रहता है कि, अ, अगर अपन ज़्यादा फ्री, फ्री कर दें कि भाई आप पीएल लग गया तो आप घर में पढ़िए, तो कहीं ना कहीं बच्चे तो थोड़े बच्चे ही हैं, वो थोड़ा इधर उधर डाइवर्ट हो जाते हैं, डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। तो उसके लिए ऐसा है कि हमारे पीएल में हमारे यहाँ ऐसी छु-, अ, कोर्स कंप्लीट करने के बाद छुट्टी कर दिया ऐसा नहीं रहेगा। कोर्स कंप्लीट करने के बाद वो जो पीएल का ड्यूरेशन रहेगा उसमें स्टूडेंट के लिए एक टाइम फिक्स किया जाएगा। स्टूडेंट जो है हमारे पास, अ, उस पीएल के ड्यूरेशन में डेली आएंगे हमारे पास, डेली आ सकते हैं हमारे पास, और उनको पूरे कोर्स का, पूरे थ्रू आउट पूरे सिलेबस का एक रिवीजन दिया जाएगा। और साथ ही साथ उस समय, जैसे अभी वतन सर ने बताया कि अपन वीकली टेस्ट पूरे सेशन में रखते हैं, उस समय हम लोग, अ, कुछ ज़्यादा फ्रिक्वेंट टेस्ट रखेंगे, हर दो दिन में, हर तीन दिन में टेस्ट रखते जाएंगे। और जो फाइनल एग्जाम में जिस तरीके से टेस्ट लिया जाता है, जो पैटर्न होता है फाइनल एग्जाम में टेस्ट का, बिल्कुल एग्जैक्टली उस पैटर्न पे दो तीन मॉडल टेस्ट भी हम लोग रखेंगे, ताकि बच्चों को एक रिहर्सल जैसा हो जाए वो, कि फाइनल एग्जाम देने से पहले एक फुल रिहर्सल दिमाग में हो जाए कि हमारा टाइम मैनेजमेंट कैसा होना चाहिए एग्जाम में, टेस्ट में हम कितना परफॉर्म कर पा रहे हैं, कितने हम पानी में हैं, ये सारी चीज़ें बच्चों को इतना एनालिसिस करके देंगे। और थ्रू आउट द सेशन, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, थ्रू आउट द सेशन यहाँ पर टाइम टू टाइम हमारे इंस्टीट्यूट में हर कोर्सेज में किया जाता है, नाइन टेन में भी बिल्कुल किया जाएगा, हर प्रकार के कोर्स, जितने भी कोर्स हमारे इंस्टीट्यूट में चल रहे हैं इसमें हर बार किया जाता है, हर साल लगातार किया जा रहा है। नाइन टेन में बिल्कुल किया जाएगा ये चीज़। हम पीटीएम ऑर्गेनाइज करेंगे। लोग पीटीएम को बस ये सोच के बैठते हैं कि वो पीटीएम स्कूल लेवल पे होता है, जबकि पीटीएम इंस्टीट्यूट लेवल पे भी उतना ही इफेक्टिव है जितना कि स्कूल लेवल पे होता है। पीटीएम पेरेंट्स और टीचर के साथ कोऑर्डिनेशन बहुत ज़रूरी है। उसमें टीचर्स बताता है कि स्टूडेंट किस तरीके से इंस्टीट्यूट में अपना रवैया रखा हुआ है, और साथ ही साथ बहुत सारे केसेस में पेरेंट्स हमको बताते हैं कि सर स्टूडेंट का घर में ये रवैया है, शायद घर में वो बात हमारी नहीं सुन रहा है, चाहे वो घर में जैसा टाइम आपको आपने कहा है वैसा देना चाहिए वैसा नहीं दे रहा है। तो वो सारी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए पीटीएम बहुत ज़रूरी है और वो हम लोग यहाँ पर प्रॉपर तरीके से मैनेज करते हुए स्टूडेंट नाइन टेंथ के स्टूडेंट को भी प्रोवाइड करने वाले हैं। इसके अलावा सर एक रहता है कि हमारे पास जो एन टी एस ई जो एग्ज़ाम होते हैं उसकी प्रिपरेशन के लिए भी हम लोग नाइन टेंथ में आ, बच्चों को तैयार करेंगे, जिससे उनको बहुत आगे बेनिफिट मिलेगा।
बहुत बढ़िया सौरभ सर, आप सबने जाना कि Excel Educational Institute रायपुर की जो पूरी कमिटेड टीम है, फैकल्टी टीम है, वो पूरी स्ट्रेटजीज के साथ में, प्लानिंग के साथ में और उसके एग्जीक्यूशन का पूरा एक प्लान और रोड मैप बना करके तैयार है अपना बेस्ट गाइडेंस देने के लिए नाइन टेंथ के सारे स्टूडेंट्स को with an intention to provide them best quality education and to prepare them for the higher education. इसलिए मैं आप सबसे अपील करता हूं कि वो सारे स्टूडेंट्स जिन्होंने किसी भी वजह से, कोई भी रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से अगर अभी कोचिंग ज्वाइन नहीं की है, तो उनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि वो यहाँ ज्वाइन करके राइट फ्रॉम द स्टार्टिंग, पूरा बिगनिंग से कोर्स कंप्लीशन अपना करवा सकते हैं रिवीजन के साथ में। और ऐसे भी स्टूडेंट जिनको कहीं भी और दूसरी जगह कोई भी समस्या आ रही हो, कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो या up to the mark quality education नहीं मिल रहा हो, ऐसे लोगों के लिए भी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। सेंट्रल इंडिया की बेस्ट कोचिंग ने नाइन टेंथ की कोचिंग फैसिलिटी स्टार्ट की है। मैं चाहता हूँ, मैं अपील करना चाहता हूं सारे स्टूडेंट से, सारे पेरेंट्स से कि वो ज़रूर यहाँ पर अपने बच्चे का एडमिशन करवाएं। डेमो क्लासेस हमारी अभी वन वीक तक चलते रहेगी। सारे स्टूडेंट्स चाहे तो वन वीक का डेमो अटेंड कर सकते हैं और उसके बाद ही नेक्स्ट डिसीजन ले सकते हैं। तो हम सब मिलकर के बहुत सारी शुभकामनाएं देते हैं, सारे स्टूडेंट को बेस्ट विशेस देते हैं। Thank you very much for watching this video.